Hi, good morning students, welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको पदखंड का आठवां चैप्टर कंप्लीट करा रहा हूँ। आठवां चैप्टर का नाम है उषा और इसके राइटर जो है वो है शमशेर बहादुर सिंह। मतलब उषा कविता जो लिखा गया है वो शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा लिखा गया है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, क्योंकि यहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाएगी और यहाँ से आप तैयारी करके एग्ज़ाम में बहुत अच्छा मार्क्स ला सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो शमशेर बहादुर सिंह का जन्म जो है वो देहरादून में हुआ था, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह ने 1978 में किस देश की यात्रा की थी? तो शमशेर बहादुर सिंह जो थे वो सोवियत रूस गए थे, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कब हुआ था? तो शमशेर बहादुर सिंह का जन्म जो है वो आपको 13 जनवरी 1911 को हुआ था, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि इतने पास अपने शीर्षक संकलन किस कविता के द्वारा लिखा गया है? तो इतने पास शीर्षक संकलन जो है वो लिखा गया है शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह की कौन सी रचना नहीं है? तो शमशेर बहादुर सिंह की रचना नहीं है वो है सतह से उठता आदमी, डी ऑप्शन इसलिए आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की नहीं है? तो शमशेर बहादुर सिंह की जो कृति नहीं है वह है आपका कि भारत इतिहास और संस्कृति, ये जो है शमशेर बहादुर सिंह की रचना नहीं है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सुकून की तलाश किसकी रचना है? तो सुकून की तलाश जो रचना है वो इकबाल जी की है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कवियों के कवि किसे कहा जाता है? तो कवियों का कवि जो है वो शमशेर बहादुर सिंह को कहा जाता है, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रभातकालीन आकाश कैसा है? तो प्रभातकालीन आकाश जो है वो नीले शंख जैसा है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह ने किस स्थान से बीए किया था? तो शमशेर बहादुर सिंह ने जो है इलाहाबाद से बीए किया था, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शमशेर बहादुर सिंह की पत्नी का नाम क्या था? तो शमशेर बहादुर सिंह की पत्नी का नाम जो है वो धर्म देवी है, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है शमशेर बहादुर सिंह की प्रतिनिधि कविताएं नामक कृति का संपादन किसने किया है? तो शमशेर बहादुर सिंह की प्रतिनिधि कविताएं नामक काव्य का संपादन जो है वो डॉक्टर नामवर सिंह ने किया है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह का संबंध किस विश्वविद्यालय से रहा है? तो शमशेर बहादुर सिंह का जो संबंध है वो विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन से रहा है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। विक्रम विश्वविद्यालय है जो उज्जैन में है उससे संबंधित है ये, तो इसलिए आपका राइट ऑप्शन जो है वो हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की है? तो यहाँ पे जो उनकी कृति है वो काल तुझसे हो रहा है मेरी, ये जो कृति है वो शमशेर बहादुर सिंह की है, इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि उषा शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो उषा शीर्षक कविता के कवि जो है वो शमशेर बहादुर सिंह है, इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उषा का जादू कब टूट जाता है? तो उषा का जादू जो है सूर्योदय होने पर टूट जाता है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह की कौन सी रचना है? तो शमशेर बहादुर सिंह की जो रचना है वो है उदिता, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकृति वर्णन से संबंधित कविता है। तो प्रकृति वर्णन से संबंधित कविता जो है उसका नाम है उषा, जो शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा लिखा गया है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुकून की तलाश क्या है? तो सुकून की तलाश जो है वो गजलों का संग्रह है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह किस साहित्यकार के समकालीन थे? तो शमशेर बहादुर सिंह जी जो थे वो नागार्जुन के समकालीन थे, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष है। तो दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष जो है वो उन्नीस सौ चौवन है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह की रचना किस सप्तक में आनी शुरू हुई? तो शमशेर बहादुर सिंह की रचना जो है वो दूसरा सप्तक में आनी शुरू हो गई थी, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शमशेर बहादुर सिंह ने कौन सी कविता लिखी? तो शमशेर बहादुर सिंह सिंह जी ने आपका जो कविता लिखा था वो उषा है, इसलिए राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शमशेर बहादुर सिंह ने किस कोश का संपादन किया था? तो शमशेर बहादुर सिंह ने जो है वो आपका उर्दू हिंदी कोश का संपादन किया था, इसलिए राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि किसका जादू टूटता है? तो यहाँ पे है जो उषा का जादू टूटता है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन जो है वो हो जाएगा ए, उषा का जादू जो है वो टूटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शमशेर बहादुर सिंह को हिंदी साहित्य में क्या कहा जाता है? तो शमशेर बहादुर सिंह को जो है हिंदी साहित्य में कवियों के कवि कहा जाता है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि उषा कविता में प्रातः काल को किसके समान बताया गया है? तो उषा कविता में प्रातः काल को जो है नीले शंख के समान बताया गया है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुका भी नहीं हूँ मैं के रचयिता कौन है?
तो चुका भी नहीं हूँ मैं के रचयिता जो है वो शमशेर बहादुर सिंह है, इसलिए आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। इस तरीके से मैंने आपको जो है वो आठवां चैप्टर का कंप्लीट करा दिया ऑब्जेक्टिव। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।